Hello friends, मैं student human anatomy and physiology second BP two zero one T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फोर में इंडोक्राइन सिस्टम में structure and function of parathyroid gland के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग जो हमारे Parathyroid Gland है उसकी लोकेशन और एनाटॉमी के बारे में बात करेंगे। Parathyroid Gland के द्वारा सिक्रीट होने वाले हार्मोन के बारे में बात करेंगे और ये जो हार्मोन है वो किस तरीके से हमारे बॉडी के अंदर कैल्शियम की होम्योस्टेसिस को रेगुलेट करते हैं उसको यहाँ पे आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महंताप सिंह, तो चलिए शुरू करते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए doctor P K S and doctor M P S classes को और करें अपने बी फार्म डी फार्म का सपना साकार। Download the app now.
तो अगर हम लोग यहाँ पे structure and function of parathyroid gland के बारे में बात करते हैं तो इसके लास्ट वीडियो में हम लोगों ने थायराइड ग्लैंड के बारे में बात किया था और जो शब्द है पैरा, इसका मतलब होता है बिसाइड, पीछे। तो जो थायराइड ग्लैंड है उसके पीछे के साइड जो हमें ग्लैंड देखने को मिलता है वो बेसिकली हमारा Parathyroid Gland यहाँ पे कहलाता है। तो आइए Parathyroid Gland की जो लोकेशन है उसको सबसे पहले देख लेते हैं। तो जो हमारा थायराइड ग्लैंड है उसके जो दोनों हमारे लेटरल लोब्स होते हैं, राइट और लेफ्ट हमारे लेटरल जो लोब्स होते हैं, उसकी जो पोस्टीरियर, पोस्टीरियर का मतलब होता है पीछे की जो सरफेस होती है, वहाँ पे हमें जो हमारे यहाँ पे काफ़ी सारे स्मॉल और जो हमारे राउंड मास के टिश्यूज़ देखने को मिलते हैं उन्हीं को हम लोग Parathyroid Gland के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग सिंपली जो डायग्राम है उसमें बात करते हैं तो ये जो हमारा डायग्राम है ये इसका जो हमारा पोस्टीरियर व्यू है, पीछे के साइड से जब हम लोग देखते हैं तो स्ट्रक्चर हमें इस तरीके का देखने को मिलता है। ये जो हमारा ग्लैंड है ये वाला और ये वाला ग्लैंड है, ये बेसिकली हमारा जो थायराइड ग्लैंड है वो कहलाता है। ये जो पोर्शन है ये बेसिकली हमारा जो ट्रैकिया का पोर्शन है वो यहाँ पे होता है और इसमें हमें यहाँ पे जो हमारे वो राउंड जो हमारे शेप के यहाँ पे टिश्यूज़ देखने को मिलते हैं उनको हम लोग बेसिकली यहाँ पे Parathyroid Gland के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि जो हमारा थायराइड ग्लैंड है उसकी जो पोस्टीरियर पीछे की सरफेस है वहाँ पे जो हमें ग्लैंड देखने को मिलता है उसी को हम लोग Parathyroid Gland के नाम से इंडिकेट करते हैं। अब अगर हम लोग देखें तो जो हमारे Parathyroid Gland हैं वो बेसिकली हमें नंबर में चार देखने को मिलते हैं, मतलब ये टोटल चार यहाँ पे होते हैं। कहाँ कहाँ पे होते हैं तो इसको देखें तो अगर जो हमारा हर एक जो हमारा वो लेटरल थायराइड लोब होता है उसके यहाँ पे जो सुपीरियर और उसकी जो हमारी इंफीरियर पोजीशन है वहाँ पे हमें एक एक थायराइड ग्लैंड यहाँ पे सिंपली देखने को प्राप्त होता है। तो हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि हमारा जो थायराइड ग्लैंड है उसमें दो लोब्स होते हैं, एक लोब हमारा राइट लोब है, दूसरा लेफ्ट लोब है और जो हमारे यहाँ पे दोनों लोब है उनके ऊपर एक उसकी सुपीरियर ऊपर के साइड, एक उसके इन्फीरियर नीचे के साइड हमें जो ग्लैंड देखने को मिलता है, उसी को हम लोग Parathyroid Gland बोलते हैं और ये नंबर में सिंपली चार होता है। तो ये डायग्राम में देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट आप लोगों को कुछ और अच्छे से क्लियर होगा। तो ये बेसिकली अगर हम लोग देखें तो थायराइड ग्लैंड का एक हमारा जो जो लोब है वो ये है, एक लोब हमारा ये वाला है। तो इसकी जो यहाँ पे हमारी सुपीरियर सरफेस है इसके ऊपर हमें एक राइट जो सुपीरियर जो हमारा Parathyroid Gland है वो देखने को मिलता है और इसकी इन्फीरियर नीचे की जो सरफेस है वहाँ पे हमें राइट इन्फीरियर Parathyroid Gland देखने को मिलता है। उसके बाद में अगर हम लोग जो लेफ्ट लोब है वहाँ पे देखें तो इस साइड भी इसकी सुपीरियर ऊपर की जो सरफेस है वहाँ पे हमें लेफ्ट सुपीरियर Parathyroid Gland देखने को मिलता है और इसके इन्फीरियर नीचे के साइड भी हमें एक लेफ्ट इन्फीरियर Parathyroid Gland देखने को मिलता है। तो इसलिए ये टोटल नंबर में हमें चार देखने को प्राप्त होते हैं। अब अगर हम लोग इसकी जो माइक्रोस्कोपिकल एनाटॉमी है उसके बारे में बात करते हैं तो इसकी जो माइक्रोस्कोपिकल हमारी है यहाँ एनाटॉमी उसको अगर देखें तो जो Parathyroid Gland है उसमें हमें बेसिकली चार एपिथेलियल सेल्स देखने को, इसमें हमें बेसिकली दो प्रकार की एपिथेलियल सेल्स देखने को मिलती हैं। जो पहली है वो हमारी यहाँ पे चीफ सेल्स कहलाती हैं या इनको हम लोग प्रिंसिपल सेल्स के नाम से इंडिकेट करते हैं। ये नंबर में न्यूमेरस होती हैं, मतलब नंबर में काफ़ी ज़्यादा होती हैं और यही जो हमारी सेल्स हैं ये हमारे पैराथायराइड हार्मोन को हमें प्रोड्यूस करते हुए देखने को मिलती हैं। और जो दूसरी यहाँ पे सेल है वो बेसिकली हमारी जो ऑक्सीफिल सेल्स हैं वो कहलाती हैं और इनका फंक्शन अभी तक अननोन है, ये क्या काम करती हैं इसके बारे में कोई आइडिया अभी तक नहीं है। तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि अगर हम लोग माइक्रोस्कोपिकली Parathyroid Gland को जब स्टडी करते हैं तो हमें दो प्रकार की यहाँ पे एपिथेलियल सेल्स देखने को इसके अंदर मिलती हैं। एक सेल हमारी चीफ सेल कहलाती है जो कि नंबर में काफ़ी ज़्यादा होती है और इसी के द्वारा पैराथायराइड हार्मोन हमें सिक्रीट होते हुए प्रोड्यूस होते हुए देखने को मिलता है। और जो दूसरी सेल है वो ऑक्सीफिल सेल्स हैं, इसका अभी तक फंक्शन अननोन है। तो अगर हम लोग सिंपली इसको भी डायग्राम में देखें तो अगर ये जो डायग्राम है उसमें देखें तो ये जो इतना पोर्शन है ये हमारा जो थायराइड ग्लैंड का पोर्शन है वो है, इसी से यहाँ पे अटैच हमें जो हमारा Parathyroid Gland है वो देखने को मिलता है। ये जो इसके अंदर हमारी जो सेल्स हैं जो कि नंबर में काफ़ी ज़्यादा होती हैं ये बेसिकली हमारी जो चीफ सेल्स हैं वो कहलाती हैं और ये जो हमारी सेल्स हैं जो नंबर में कम होती हैं वो यहाँ पे ऑक्सीफिल सेल्स कहलाती हैं। और जो चीफ चीफ सेल्स हैं यही बेसिकली हमारे पैराथायराइड हार्मोन को सिक्रीट करती हैं। ऑक्सीफिल सेल्स का क्या काम है ये अभी तक अननोन है। तो अगर हम लोग यहाँ पे एक बार फिर से अगर बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे Structure है या कह सकते हैं Parathyroid Gland की जो हमारी लोकेशन है वो बेसिकली हमें जो हमारे थायराइड ग्लैंड के दोनों लेटरल लोब्स हैं उसकी जो पोस्टीरियर पीछे के साइड की सरफेस है वहाँ पे हमें काफ़ी सारे जो हमारे राउंड मास के टिश्यूज़ हैं वो देखने को मिलते हैं जिनको हम लोग Parathyroid Gland के नाम से इंडिकेट करते हैं। नंबर में ये चार होते हैं। ये जो हमारा हर एक पैराथा जो थायराइड लोब्स हैं उसके जो सुपीरियर सरफेस है, ऊपर की सरफेस है, वहाँ पे एक हमें Parathyroid Gland देखने को मिलता है, एक हमें उसकी इंफीरियर सरफेस पे देखने को मिलता है। तो एक जो हर एक जो लोब है, दो लोब है और दोनों में ऊपर और नीचे के साइड एक एक Parathyroid Gland है। तो टोटल हमारे चार Parathyroid Gland हमें देखने को मिलते हैं। माइक्रोस्कोप के लिए देखें तो इसमें हमें दो प्रकार की सेल्स देखने को मिलती है। पहली सेल हमारी चीफ सेल कहलाती है, जो कि नंबर में ज़्यादा होती है, न्यूमेरस होती है और इसी के द्वारा हमें पैराथायराइड हार्मोन सिक्रीट होते हुए देखने को मिलता है। और जो दूसरी सेल है वो सिंपली हमारी ऑक्सीफिल सेल्स कहलाती हैं, इनका फंक्शन अभी तक अननोन है। अब हम लोग यहाँ पे जो हमारा Parathyroid Gland है उसके द्वारा सिक्रीट होने वाले हार्मोन के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जो हार्मोन है ये हमारा पैराथायराइड हार्मोन कहलाता है और इसको शॉर्ट में हम लोग पीटीएच से इंडिकेट करते हैं। पैराथायराइड हार्मोन से हम लोग इसको इंडिकेट करते हैं। अब अगर हम लोग देखें कि जो हमारा पैराथायराइड हार्मोन है उसका मेजर फंक्शन क्या होता है, उसका मेन काम क्या होता है, तो हमारे ब्लड के अंदर कैल्शियम आयंस जो हैं, मैग्नीशियम आयंस जो हैं और फॉस्फेट आयंस जो हैं, उनका जो लेवल है उसको रेगुलेट करना हमारा पैराथायराइड हार्मोन का मेजर फंक्शन होता है। और ये अपने इस फंक्शन को किस तरीके से करते हैं, तो इनका जो स्पेसिफिक एक्शन है वो बेसिकली हमें यहाँ पे जो हमारे ऑस्टियोक्लास्ट होते हैं उनके नंबर को ये जब इंक्रीज़ करते हैं और उसकी एक्टिविटी को जब ये इंक्रीज़ करते हैं तो ये जो ऑस्टियोक्लास्ट है वो क्या करते हैं, ऑस्टियोक्लास्ट यहाँ पे बेसिकली हमारा जो बोन है उसमें से जो कैल्शियम आयंस हैं और फॉस्फेट आयंस हमें बोन में देखने को मिलते हैं उनको वो यहाँ पे रिजॉर्प्शन उसका एलिवेट करते हुए, बढ़ाते हुए देखने को मिलते हैं। और जब बोन से कैल्शियम आयन और फॉस्फेट आयन का जो रिजॉर्प्शन है वो इंक्रीज़ होता है तो फिर वो हमारा जो ब्लड है उसमें हमें ये कैल्शियम और फॉस्फेट आयन रिलीज़ होते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पे एक शब्द है जो कि आपको कंफ्यूज कर सकता है, वो क्या है, रीजॉर्प्शन। तो जो रीजॉर्प्शन है ये हमारे एब्जॉर्प्शन का अपोजिट होता है। एब्जॉर्प्शन में क्या होगा कि जो हमारा ब्लड है उसमें से कैल्शियम आयन और फॉस्फेट आयन हमारे बोन में जाएंगे, और जो रीजॉर्प्शन है उसमें क्या है, बोन से हमारे जो कैल्शियम और फॉस्फेट आयन्स हैं वो हमें ब्लड में जाते हुए देखने को मिलते हैं। तो ब्लड से हमारे कैल्शियम और फॉस्फेट आयन के रीजॉर्प्शन को ये एलिवेट करने का काम करता है ओस्टियोक्लास्ट। अब अगर हम लोग देखें तो जब इस प्लेस पे जो हमारा ये, ये है पैराथायराइड हार्मोन, ये बेसिकली एक तो हमारे बोन से कैल्शियम और फॉस्फेट आयन के रिजॉर्प्शन को इंक्रीज़ करता है, दूसरा इसका हमारा जो फंक्शन है वो हमें किडनीज़ के ऊपर भी देखने को मिलता है। और जो किडनीज़ हैं वहाँ पे बेसिकली ये तीन काम करता है। सबसे पहला काम क्या है कि ये इस प्लेस पे क्या करता है कि जो कैल्शियम आयंस हैं और मैग्नीशियम आयंस हैं उसको ये उसका जो हमारा लॉस है उसके रेट को हमें स्लो डाउन करते हुए देखने को मिलता है। मतलब कि हमारा जो यूरिन है उसके थ्रू कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन हमें कम निकलते हुए देखने को मिलते हैं। और जब ये हमारा जो यूरिन है उससे कम मात्रा में एक्सक्रीट होंगे, बाहर निकलेंगे, तो फिर इसका लेवल हमें ब्लड में बढ़ते हुए देखने को प्राप्त होगा। उसके बाद में दूसरा एक्शन हमारे पैराथायराइड हार्मोन किडनी के ऊपर क्या करते हैं कि ये यहाँ पे हमारे जो आ, होते हैं फॉस्फेट आयंस होते हैं, H P O four minus two ions हैं, इनके लॉस को ये यहाँ पे इंक्रीज़ करने का काम करता है। ब्लड में से इसका लॉस तेज़ी से होता है और यूरिन से हमें ये ज़्यादा तेज़ी से बाहर निकलते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। यहाँ पे हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि जो पैराथायराइड हार्मोन है उनके स्टार्टिंग के जो हमारे किडनी पे एक्शन है उससे क्या होता है कि जो हमारा H P O four ions हैं, फॉस्फेट आयंस हैं, उनका ब्लड में जो लेवल है वो डिक्रीज़ होता है, क्योंकि ये यूरिन से हमें तेज़ी से लॉस्ट होते हुए देखने को मिलते हैं। और हमारा ब्लड में जो कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन है उनका जो लेवल है वो हमें इंक्रीज़ होते हुए देखने को मिलता है, क्योंकि ये हमारे कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन के यूरिन से रिलीज़ को हमें कम करते हुए देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके से हमारा जो ब्लड है उसके अंदर फॉस्फेट आयन कम होंगे और जो कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन है वो हमें बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे जो हमारा पैराथायराइड हार्मोन है उसका जो किडनी पे हमारा तीसरा इफेक्ट है वो क्या होता है कि ये बेसिकली एक हार्मोन है जो कि कैल्सीट्रायोल कहलाता है, उसको यहाँ पे उसके फॉर्मेशन को हमें प्रमोट करते हुए, तेज करते हुए देखने को मिलता है। और ये जो हमारा कैल्सीट्रायोल है ये बेसिकली हमारा विटामिन डी जो होता है उसकी एक एक्टिव फॉर्म होती है। और ये जो एक्टिव फॉर्म है कैल्सीट्रायोल है, ये अब क्या करेगा कि जो हमारा गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक है, जीआई ट्रैक है, उसमें जब हम लोग कैल्शियम से जो कैल्शियम रिच फूड को जब खाते हैं तो फिर वो हमें वहाँ पे जो कैल्शियम है उसके अंदर मैग्नीशियम फूड के अंदर है, H P O four phosphate ion हमारे फूड के अंदर है, उसके एब्जॉर्प्शन के रेट को ये इंक्रीज़ कर देता है। और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक से तेज़ी से हमारे ये जो सब्सटेंस है ये हमारे ब्लड में जाते हुए देखने को मिलते हैं। तो ये जो तीन फंक्शन है ये बेसिकली हमारा यहाँ पे पैराथायराइड हार्मोन हमारे किडनी के ऊपर करते हुए देखने को मिलता है। तो आइए इसको एक बार और देख लेते हैं, जैसे कि कॉन्सेप्ट आप लोगों को अच्छे से अभी तक का क्लियर रहे। जैसे कि जब हम लोग यहाँ पे कैल्शियम की जो होम्योस्टेसिस है उसके बारे में बात करें तो आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो सबसे पहले पैराथायराइड हार्मोन का काम क्या है, कैल्शियम, मैग्नीशियम और फॉस्फेट आयन के हमारे ब्लड में जो रेगुलेशन है, जो नॉर्मल लेवल है, उसमें उसको मेंटेन करना हमारा पैराथायराइड हार्मोन का फंक्शन होता है। ये किस तरीके से इसको करता है, तो जो हमारा पैराथायराइड हार्मोन है वो सबसे पहले क्या करता है कि ये यहाँ पे जो हमारा ऑस्टियोक्लास्ट है उसकी एक्टिविटी को और नंबर को बढ़ाने का काम करता है। ऑस्टियोक्लास्ट का काम क्या होता है कि वो बोन से जो हमारे कैल्शियम और फॉस्फेट आयन है उनका जो रिजॉर्प्शन है उसको इंक्रीज़ करता है और वो वहाँ से बोन से रिलीज़ होके हमारे ब्लड में जाते हुए हमें देखने को मिलते हैं, जिससे कि कैल्शियम और फॉस्फेट आयन का जो लेवल है वो हमारे ब्लड में इंक्रीज़ होता है। उसके बाद में जो हमारा पैराथायराइड हार्मोन है वो हमारे किडनी के ऊपर तीन काम करता है। सबसे पहले वो जो किडनी है, जो हमारा किडनी है वो हमारे जो बॉडी के सब्सटेंस हैं उनको बाहर निकालने का एक साधन है। यूरिन के माध्यम से हमारे बॉडी के सब्सटेंस किडनी के थ्रू बाहर निकलते हैं। तो सबसे पहला काम ये क्या करेगा कि जो कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस हैं उनका हमारे जो जो यूरिन है उससे जो उसके लॉस का रेट है उसको ये स्लो करने का काम करेगा। हमारा जो यूरिन है उससे हमें कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन कम जाते हुए देखने को मिलेंगे, तो जिससे कि कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन का हमारे ब्लड के ब्लड के अंदर जो लेवल है वो बढ़ेगा। उसके साथ साथ में दूसरा फंक्शन क्या है कि ये हमारे जो फॉस्फेट आयंस होते हैं उसके यहाँ पे लॉस को इंक्रीज़ करता है। अब ये अब यहाँ पे क्या होगा, फॉस्फेट आयन हमारे ब्लड में से तेज़ी से कम होगा, यूरिन में ज़्यादा होगा और वो यूरिन के माध्यम से हमारे बॉडी से बाहर निकल जाएगा। उसके बाद में अगर हम लोग इस प्लेस पे देखें तो अब क्या हुआ कि हमारा यहाँ पे जो फॉस्फेट आयन है उसकी जो ब्लड में लेवल है वो डिक्रीज़ हो गया और जो कैल्शियम आयन और मैग्नीशियम आयन है उनका ब्लड में लेवल यहाँ पे हमें इंक्रीज़ होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तीसरा इफेक्ट इसका क्या है कि ये हमारा जो किडनी है वहाँ पे एक हार्मोन जो कि कैल्सीट्रायोल कहलाता है उसके फॉर्मेशन को प्रमोट करता है और कैल्सीट्रायोल यहाँ पे विटामिन डी की एक एक्टिव फॉर्म है। तो ये क्या करेगा कि हमारे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक में जो खाना है, फूड है, उसमें से कैल्शियम, मैग्नीशियम और फॉस्फेट आयन के जो एब्जॉर्प्शन है उसके रेट को ये इंक्रीज़ कर देगा और हमारा जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक है वहाँ से कैल्शियम, मैग्नीशियम और फॉस्फेट आयन हमें तेज़ी से ब्लड में आते हुए देखने को प्राप्त होंगे। अब अगर हम लोग बात करते हैं कि इस प्लेस पे जो हमारा ब्लड का कैल्शियम लेवल है वो बेसिकली हमें यहाँ पे जो कैल्सिटोनिन है जो कि थायराइड ग्लैंड से सिक्रीट होता है उसके द्वारा हमें यहाँ पे कंट्रोल होते हुए देखने को मिलता है। और जो हमारे पैराथायराइड हार्मोन है उसके द्वारा हमें यहाँ पे एक जो निगेटिव फीडबैक लूप है उसके द्वारा हमें ये कंट्रोल होते हुए देखने को मिलता है। मतलब कि जो हमारा यहाँ पे निगेटिव फीडबैक लूप है वो क्या कहलाता है, जैसे ही हमारे कैल्शियम आयंस का ब्लड में लेवल बढ़ेगा वो वहाँ पे उसको कम करने का काम करेगा, निगेटिव इफेक्ट स्टार्ट कर देगा। और जब उसका जो लेवल है वो डिक्रीज़ होगा तो वो उसको बढ़ाने का काम करेगा, फिर वो निगेटिव इफेक्ट वहाँ पे क्रिएट करने का काम करेगा। तो इस तरीके से हमारा जो कैल्सिटोनिन है और पैराथायराइड हार्मोन है वो ये दोनों मिल के हमारे ब्लड के अंदर कैल्शियम के लेवल को हमें रेगुलेट करते हुए देखने को मिलते हैं। तो अगर हमारे ब्लड के अंदर जो कैल्शियम का लेवल है वो हायर हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है, तो वहाँ पे फिर क्या एक्टिविटी होती है कि जो हमारे थायराइड ग्लैंड है उनके अंदर जो पैराफॉलिकुलर सेल्स होती हैं वो हमें स्टिमुलेटेड होते हुए देखने को मिलती हैं। और ये जो पैराफॉलिकुलर सेल्स हमारे थायराइड ग्लैंड में हैं ये फिर क्या करती हैं, कैल्सिटोनिन को रिलीज़ को वो वहाँ पे इंक्रीज़ कर देती हैं। और जब कैल्सिटोनिन का सिक्रीशन इंक्रीज़ होता है तो कैल्सिटोनिन यहाँ पे जो हमारा एक हार्मोन है जो कि ओस्टियोक्लास्ट कहलाता है, जो कि हमारा इस प्लेस पे जो बोन है उसके थ्रू कैल्शियम और जो फॉस्फेट आयंस है उनका जो रिजॉर्प्शन है उसको इंक्रीज़ करता है, उसको ये यहाँ पे ओस्टियोक्लास्ट की एक्टिविटी को इनिबिट कर देते हैं। और जब ओस्टियोक्लास्ट की एक्टिविटी इनिबिट होती है तो बोन से हमारे कैल्शियम और फॉस्फेट आयंस वो हमारे ब्लड में कम आते देखने को मिलते हैं। तो जब वो कम आते हैं तो धीरे-धीरे हमारे ब्लड के अंदर जो कैल्शियम का लेवल बढ़ा हुआ था वो हमें कम होते हुए देखने को मिलता है। तो आइए अगर हम लोग सिंपली डायग्राम में देखें तो यहाँ पे हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि जब हमारे ब्लड के अंदर कैल्शियम का जो लेवल है वो हाइयर हो जाता है, बढ़ जाता है, तब यहाँ पे हमारा जो थायराइड जो ग्लैंड है वो यहाँ पे स्टिमुलेट होता है और उसकी जो हमारी पैरा जो हो, होती हैं फॉलिकुलर सेल्स वो यहाँ पे कैल्सिटोनिन सीटी के रिलीज़ को इंक्रीज़ कर देती हैं। और जब ये इसको इंक्रीज़ करती हैं तो फिर ये जो हमारा यहाँ पे होता है कैल्सिटोनिन वो यहाँ पे हमारे जो ओस्टियोक्लास्ट है उसको यहाँ पे इनहिबिट कर देता है, जिससे कि हमारे ब्लड के अंदर जो कैल्शियम का लेवल है वो हमें डिक्रीज़ होते हुए, कम होते हुए देखने को मिलता है। क्योंकि बोन से हमारे ब्लड के अंदर कैल्शियम के आने का जो प्रोसेस है वो रिड्यूस हो जाता है, तो ब्लड में कैल्शियम कम आ पाता है, जिसके कारण कि ब्लड में कैल्शियम का लेवल हमें रिड्यूस होते हुए देखने को मिलता है। उसके बाद में जब हमारा जो ब्लड है उसके अंदर कैल्शियम का जो लेवल है वो जब अगर कम हो जाता है, वो लोअर होने लगता है, तब क्या होता है, तब यहाँ पे हमारी जो Parathyroid Gland है उसकी जो चीफ सेल्स हैं वो हमें स्टिमुलेट होते हुए देखने को मिलती हैं। और जब Parathyroid Gland की जो चीफ सेल्स हैं वो स्टिमुलेट होती हैं तो जो पैराथायराइड हार्मोन है वो हमें ज़्यादा रिलीज़ होते हुए देखने को मिलता है। अब जो हमारा पैराथायराइड हार्मोन है जब वो जो है ज़्यादा यहाँ पे रिलीज़ होगा तो क्या होगा कि जो बोन का हमारा एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स है वहाँ से हमारे कैल्शियम आयन का जो हमारा रिजॉर्प्शन है वो हमें तेज़ होते हुए देखने को मिलेगा। बोन से कैल्शियम आयन हमारे ब्लड में तेज़ी से आते हुए देखने को प्राप्त होंगी और जब ये ब्लड में हमारे तेज़ी से आएंगी तो हमारे फिर से जो ब्लड है जो उसके अंदर जो कैल्शियम का लेवल कम हुआ था वो धीरे-धीरे बढ़ना हमें स्टार्ट होते हुए देखने को मिलेगा। उसके साथ में ही ये जो हमारे पैराथायराइड हार्मोन है ये हमारी जो किडनी है उसके ऊपर भी यहाँ इफ़ेक्ट करेंगी और जो हमारा किडनी है उसके उससे यूरिन के थ्रू जो कैल्शियम का लॉस है वो भी हमें कम होते हुए देखने को प्राप्त होगा। और जब हमारे यूरिन के थ्रू कैल्शियम का लॉस कम होगा तो क्या होगा, ब्लड में हमारे कैल्शियम का लेवल हमें बढ़ते हुए देखने को प्राप्त होगा। और इस तरीके से हमारा कैल्शियम का जो लेवल कम हुआ था वो धीरे धीरे हमें इंक्रीज होते हुए देखने को यहाँ पे सिंपली प्राप्त होगा। और इसी के साथ साथ में जो पैराथायराइड हार्मोन है हमारे, ये हमारे किडनी को स्टिमुलेट करते हैं और उससे हमारा जो कैल्सीट्रायोल है जो कि विटामिन डी की एक्टिव फॉर्म है उसको यहाँ पे उसकी सिंथेसिस को भी तेज करने का काम करते हैं। और जब कैल्सीट्रायोल की सिंथेसिस इंक्रीज होती है तो जो हमारा गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक है वहाँ से हमारा जो फूड के अंदर कैल्शियम आयंस हैं वो हमें यहाँ पे ब्लड में आते हुए देखने को मिलते हैं। उनका जो एब्जॉर्प्शन है वो हमें इंक्रीज होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो इस तरीके से हमारा जो ब्लड में कैल्शियम का लेवल कम हुआ था वो फिर हमें ये जो मैकेनिज्म है उसके थ्रू बढ़ते हुए देखने को मिलता है। तो आइए इस ये जो हमारा इसकी जो इसकी होम्योस्टेसिस है कैल्शियम की उसको एक बार फिर से देख लेते हैं। तो अगर हमारे ब्लड के अंदर कैल्शियम का लेवल इंक्रीज़ होता है, बढ़ जाता है, एक जो नॉर्मल लेवल है उससे ज़्यादा हो जाता है, तब यहाँ पे क्या होता है कि हमारा जो थायराइड ग्लैंड है उसके अंदर की पैराफॉलिकुलर सेल्स हमें स्टिमुलेट होते हुए देखने को मिलती हैं और ये हमारा कैल्सिटोनिन का जो सिक्रीशन है, रिलीज़ है, उसको बढ़ा देती हैं। कैल्सिटोनिन क्या करता है, ओस्टियोक्लास्ट को यहाँ पे इनएक्टिवेट करते हुए देखने को मिलता है, उसको इनिबिट करते हुए देखने को प्राप्त होता है। और जब ओस्टियोक्लास्ट यहाँ पे इनिबिट होता है तो बोन से जो कैल्शियम है उसका ब्लड में आने की प्रोसेस स्लो डाउन हो जाती है। ब्लड में जब वो कम आ पाता है तो ब्लड में हमें कैल्शियम का लेवल कम होते हुए, डिक्रीज होते हुए देखने को मिलता है। उसी के अपोजिट अगर हमारा जो यहाँ पे ब्लड है उसके अंदर कैल्शियम आयन का जो नॉर्मल लेवल है उससे कम कैल्शियम आयन का लेवल हो जाता है, तब क्या होता है कि जो Parathyroid Gland है उसकी जो चीफ सेल्स हैं वो स्टिमुलेट होती हैं और जब ये स्टिमुलेट होती हैं तो ये पैराथायराइड हार्मोन के सिक्रीशन को यहाँ पे इंक्रीज़ कर देती हैं। तो अब जब यहाँ पे जो कैल्शियम आयंस हैं उनका हमारे ब्लड में लेवल कम हो जाता है, तब यहाँ पे हमारा जो Parathyroid Gland है वो स्टिमुलेट होता है, चीफ सेल्स हमारे पैराथायराइड हार्मोन के सिक्रीशन को बढ़ा देती हैं। और जब पैराथायराइड का सिक्रीशन इंक्रीज़ होता है तो क्या होता है कि ये हमारा जो कैल्शियम आयंस हैं उनके हमारे जो, जो हमारा बोन का एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स है जहाँ पे कैल्शियम है वहाँ से उसके रिलीज़ को प्रमोट करती हैं। तो कैल्शियम हमारे बोन से तेज़ी से रिलीज़ होके ब्लड में आना शुरू हो जाता है। ब्लड में जो कैल्शियम का लेवल कम हुआ था वो धीरे-धीरे बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। उसके साथ साथ में जो कैल्शियम का हमारे यूरिन से लॉस है उसको भी ये स्लो डाउन कर देती हैं, जिसके कारण कि यूरिन से कैल्शियम का लॉस कम होता है, ब्लड में कैल्शियम हमें और बढ़ते हुए यहाँ पे देखने को मिलता है। और ये जो प्रोसेस है उनके थ्रू हमारा यहाँ पे जो कैल्शियम आयंस है उनका लेवल हमें ब्लड में बढ़ते हुए देखने को प्राप्त होता है। इसके साथ साथ में ही जो पैराथायराइड हार्मोन है हमारे, ये बेसिकली हमारा जो, जो कैल्सिट्रायोल है उसको भी यहाँ पे उसके रिलीज़ को भी स्टिमुलेट करती हैं और जब ये इसको स्टिमुलेट करती हैं तो फिर हमारा यहाँ पे <clears throat> जो फूड है उसके अंदर जो कैल्शियम आयंस हैं वो तेज़ी से एब्जॉर्ब होके जी आई, जी I T से हमारे ब्लड में जाते हुए देखने को मिलते हैं और फिर वो, उसका हमारा यहाँ पे जो ब्लड में लेवल है वो बढ़ते हुए हमें देखने को मिलता है। तो इस तरीके से जब ये एक लेवल से ज़्यादा हो जाता है तो फिर ये प्रोसेस होती है, एक लेवल से कम हो जाता है तो फिर ये प्रोसेस हमें होते हुए देखने को मिलती है। तो इन दोनों प्रोसेस के थ्रू हमारे ब्लड के अंदर जो कैल्शियम का नॉर्मल लेवल है वो हमें हमेशा मेंटेन रहते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो I think so जो हमारा Parathyroid Gland है उसकी एनाटॉमी लोकेशन आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। पैराथायराइड हार्मोन किस तरीके से रिलीज़ होता है, इसके क्या फंक्शन होते हैं वो भी आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और ये हमारा जो कैल्शियम की होम्योस्टेसिस है उसको किस तरीके से रेगुलेट करते हैं वो भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.